Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. Hope you all are doing good. तो आज आप लोग सोच रहे हैं कि हमें स्क्रीन पे कोई भी नमक, मिर्च, हल्दी पाउडर इस तरह की कोई भी चीज़ नज़र नहीं आ रही। तो यस, आज हम बनाने जा रहे हैं एक छोटा सा व्लॉग जो कि बिल्कुल भी मुझे नहीं पता कि किस तरह का बनेगा, बट मैंने ट्राई पूरा किया है कि अच्छा बने और आप लोगों को पसंद भी आए। तो हम जा रहे हैं badshahi masjid, जो कि मेरी बहुत फेवरेट भी है और मुझे वो बहुत जगह अच्छी भी लगती है। तो यहाँ हम तकरीबन दिन की ग्यारह बजे निकल चुके थे और रास्ता नहीं पता था, बट हमने तो उबर करवाई हुई थी। उबर वाले का मसला है कि वो हमें छोड़ के आए जो हमने लोकेशन उसको दी है। तो यहाँ हम करीब करीब पहुँच चुके थे और बहुत ही मज़े का व्लॉग होगा, आप लोगों ने एंड तक देखना है और वीडियो को लाइक भी करना है। तो यहाँ हम सबसे पहले आज़ादी चौक वाले ब्रिज पे I think so रुके थे, क्योंकि हमें ऑटो वाले ने कहा कि बाजी आप लोग यहाँ से शॉट ले लें, क्योंकि उसको लग रहा था कि ये बाजियाँ भी व्लॉग टाइप ही बना रही हैं। तो यहाँ पे हम रुके थे और अच्छी जगह थी, ऊपर से बहुत अच्छा व्यू आ रहा था और सबसे मज़े की बात कि गर्मी नहीं थी, हवा चल रही थी बट धूप थी, लेकिन धूप भी नॉर्मल वाली थी, लाइक सर्दियाँ सर्दियाँ आ रही हैं ना, तो इस टाइप वाली। तो यहाँ हम food street पहुँच चुके हैं, पहुँचे नहीं, बेसिकली हमने लोकेशन ये वाली दी थी क्योंकि आइडिया नहीं था कि कौन से रास्ते से एंट्री है और कौन से रास्ते से नहीं। बट फ़र्स्ट टाइम मुझे ये पता चला कि यहाँ पे रोशनाई गेट है और यहीं से हम मॉस्क में एंट्री मारेंगे। तो यहाँ पे हम food street का जायज़ा ले रहे हैं क्योंकि फ़र्स्ट टाइम आए हैं ना, इसलिए। और यहाँ पे बिल्कुल सुनसान था, कोई भी लोग मतलब ओपन ही नहीं थे कोई रेस्टोरेंट, साढ़े पाँच बजे के बाद ओपन होते हैं। हमें फ़र्स्ट टाइम ये भी बात पता चली। और अब हम रोशनाई गेट के पास पहुंच चुके हैं और यही वो जगह है जहां से हम एंटर होंगे। अगर आप लोग बारह बजे के बाद आएंगे तो इस गेट से आप लोगों को एंट्री मिल सकती है, अदरवाइज़ आप लोगों को मेन गेट से एंटर होना पड़ेगा और वो शाही किला और गुरुद्वारा और मीनार पाकिस्तान सारा घूम के फिर आप लोग badshahi masjid एंटर हो सकते हैं।
मस्जिद की तरफ जाते हुए रास्ते में बहुत से स्टॉल्स आते हैं और जो सबसे ज़्यादा स्टॉल मुझे अट्रैक्ट किया था वो ये वाला था जिसमें एक अंकल पानी में बोट चला रहे थे और मुझे नहीं समझ में आ रही थी कि वो किस तरह चलती है। फिर अंकल ने समझाया और वीडियो के लास्ट में आपको पता चलेगा कि बोट मेरे से चली थी या नहीं, क्योंकि ये मैंने ले ली थी। और यहाँ पे एक और मज़े का स्टॉल ये भी था जिसमें हम चावल के दाने के ऊपर अपना नेम लिखवाते हैं और वो आपको एक छोटे से लॉकेट में बंद कर देते हैं। अगर आप लोग चाहें तो चेन में डलवा लें या किसी डोरी में डलवा लें, जो कि मैंने और मेरी दोस्त ने लिया था और हमें ये बहुत अच्छा लगा था और अभी तक मेरे पास ये पड़ा हुआ है। खाने पीने की चीज़ों को हम बिल्कुल अवॉइड करते हुए मस्जिद की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि खाने पीने की चीज़ें बिल्कुल अलाउ नहीं है। अगर आप लोग ले भी जाएँ तो वो लोग आप लोगों का बैग चेक करते हैं, देन आपको एंट्री देते हैं मॉस्क में। तो इसलिए हमने ये ज़रूरत की ही नहीं कि हम लोग इस तरह की चीज़ें लेके जाएं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे जूते रखवाए और उसके बाद टोकन लिया। टोकन लेना बहुत ज़रूरी है, वरना आपकी वापसी भी आपको जूते नहीं मिलेंगे और उस टोकन को आप लोगों ने संभाल के भी रखना है। यहाँ हम पहुँच चुके हैं badshahi masjid में और ये मुग़ल दौर का बहुत बड़ा शाहकार है। शाहकार होने के साथ साथ बहुत खूबसूरत शाहकार भी है ये। और सबसे मज़े की बात, यहाँ पे इतना रश नहीं था क्योंकि हम वीकेंड पे नहीं आए थे, मोस्टली फैमिलीज़ थी और हमें इस वजह से भी वीडियोस अच्छी बनाने को मिल गई क्योंकि यहाँ पे इतना रश नहीं था और ज़्यादा लोग बॉदर नहीं कर रहे थे कि कौन क्या कर रहा है और कौन क्या नहीं। अब हम चलते हैं मस्जिद के अंदर वाले व्यू की तरफ, जो कि बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही शानदार तरीके से इसको बनाया गया है। और इतनी लंबी लंबी दीवारें, और मेरे दिमाग में सिर्फ यही क्वेश्चन था कि इतनी लंबी दीवारें कैसे बनाई गई होंगी। इस मस्जिद की एक ख़ास बात ये भी है कि एक लाख से ज़ाहिद नमाजी एट अ टाइम नमाज़ अदा कर सकते हैं। badshahi masjid इतनी खूबसूरत जगह है कि इसको जितना देखा जाए उतना कम है। तो यहाँ पे हम वीडियोस बनाते बनाते एक और ब्लॉगर से मिले जिनका नेम है Toqeer Lone, और इनकी वीडियोस बहुत अच्छी और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होती हैं। आप लोग ज़रूर इनकी वीडियोस देखिएगा, इनका अकाउंट मैं मेंशन कर दूँगी। और यहाँ भी इन्होंने हमें काफ़ी टिप्स भी दी कि हमें किस तरह की व्लॉगिंग करनी चाहिए, किन किन चीज़ों पे हमें व्लॉग बनाना चाहिए, किन किन जगहों को हमें एक्सप्लोर करना चाहिए, जो कि हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल इंफॉर्मेशन भी थी।
तो यहाँ पे एक पूरी हमने शॉर्ट बनाई, पूरा हमने जो चीज़ें हम दूर दूर से देख सकते थे हमने उनकी भी क्लिप्स वगैरह सारी बना ली, शूज़ लिए और अब हम जा रहे हैं बाहर की तरफ क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है और भूख भी बहुत ज़्यादा लग चुकी है। और एक बहुत मज़े की चीज़ है जो कि आप लोग ख़ुद देखेंगे और अगर आप लोग यहाँ पे आएँ तो इसको एक दफ़ा ज़रूर देखिएगा। लाइक इतनी यूनिक चीज़ मैंने फ़र्स्ट टाइम देखी थी और मेरा रिएक्शन यही था, वो ये कैसे हो सकता है।
इसको क्या हो रहा है?
वाला शीत है, ग्रीन वाला मीत है, चौबीस घंटे इनको चला।
अंकल ये लड़ कैसे रहे हैं? पहले ये
इसमें वायर है, तार है, अनविजिबल तार है,
किधर है?
शिगामी दो।
वो साथ ही मिलेगी आप जब लोगे पैकेट।
आपने पकड़ी? वो ये पकड़ी हुई है अंकल ने। अंकल तार दिखा सकते हैं?
वायर से चलो,
तार दिखाए नहीं,
तार इनविजिबल है अंकल का।
अनविजिबल है ना, नजर नहीं आती।
मैंने पकड़ के देखनी है।
अंकल
देखिए इसके अंदर माचिस की तीली होगी, उसके ऊपर बारीक सी तार लपेटी होगी तीली के ऊपर।
अच्छा, तो ये बंधी हुई है साथ।
हाँ जी, ये तार इसके ऊपर से फोड़।
और अब हम जा रहे हैं बाहर की तरफ, खुदा हाफिज़ कहने वाले हैं हम badshahi masjid को। आप लोग कभी भी मेरे साथ ही हैं। तो अब हम जाएंगे खाना खाने, हम करवाएंगे सबसे पहले ऑटो और उसके बाद हम चलते हैं रेस्टोरेंट। आफ्टर मैनी स्ट्रगल उसके बाद हम पहुंच गए शादमान के एक मशहूर रेस्टोरेंट जो कि है बिग मैन्स पिज़्ज़ा। इनका पिज़्ज़ा के साथ साथ इनके चाइनीज़ भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और इसके बाद हमने ऑर्डर दिया और फूड आने के बाद जितनी ज़्यादा भूख लगी हुई थी उतना बिल्कुल भी नहीं खाया गया और हमें पैक करवाना पड़ा। यहाँ की सबसे अच्छी चीज़ मुझे कॉफ़ी लगती है, बहुत ज़्यादा मज़े की होती है, पी के ठंड पड़ जाती है। और यहाँ पे हम बिल्कुल नक्को नक हो चुके थे, हालांकि इतना खाया भी नहीं था बट हम फुल हो चुके थे। तो यहाँ पे अब हम जा रहे हैं वापस घर और यहीं पे हम व्लॉग को करेंगे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.